एक पल्लव राजकुमार थे नौ साल उसने इंतजार किया उसने अपनी ही बाई भुजा काट दी वहां से ये आया जो अप प्रसद है एक हाथ से नमस्ते आज भी वो स्कूल बना हुआ है लगभग पंदरा सौ साल पहले एक पल्लव राजकुमार थे जो एक भिक्षू बन गए वो जो कर रहे हैं उसमें पूरी तरह डूबे हुए हैं अपने गुरू की इच्छा अनुसार जिनों ने उनसे कहा कि उत्तर देशा में जाओ और इसका प्रचार करो तो वो उत्तर की ओर चले गए बढ़ते बढ़ते वो चीन तक चले गए जब वो वहां पहुँचे तो ये खबर फैल गई कि बुद्ध के शिश्यर या ऐसे कोई जो इस मार्ग में गहरे डूबे हुए हैं इस तरफ आ रहे हैं तो वहां के शासक वो जिनकी ये जीवन भर की चाहत थी जिन्होंने मेडिटेशन हौल्स बनवाए बगीचे सब कुछ तयार सारे बौध शास्त्रों का वहां की भाशा में अनुवात करवाया एक गुरू के आने के लिए सब कुछ तयार रखा अब जब वो आए तब तक वो 72 साल से ज्यादा के हो चुके थे वो बोधी धर्म के स्वागत के लिए अपने सामराज्य की सीमा तकाई बोधी धर्म इससे प्रभावित नहीं हुए निश्चे थि उन्हें कुछ आराम की और खाने की ज़रूरत थी पर वो इस भव्वि स्वागत से इंप्रेस नहीं हुए पर उन्होंने स्वागत स्विकार किया और बैट गए और जैसे ही वो दोनों बैठे वो बोले क्या मैं आपसे एक प्रश्न पूछ सकता हूँ बोधी धर्म बोले हाँ बेशक पूछिए तो उन्होंने पूछा मैंने इतने सारे मेडिटेशन हौल्स बनवाए इतने सारे बगीचे तैयार किये इतने सारे अनुवाद ये सब कुछ मैंने दुनिया के इस हिस्से में बुद्ध के संदेश के प्रसार के लिए किया है क्या मुझे निबाना मिलेगा निबाना मतलब निर्वान या मुक्ति या आत्म ज्यान बोधिधर्म ने उन्हें देखा अपनी बड़ी-बड़ी आँखों से घूर कर उनको देखा और बोले क्या तुम्हें निबाना तुम घोर नर्क में जलोगे किसे ने अभी-अभी आपका स्वागत किया आपको सब कुछ दिया, खाना दिया और अब वो ऐसा बोल रहे हैं वो कह रहे हैं, तुम्हारे ले कोई चांस नहीं है क्योंकि सच तो ये है, कि तुम ये सब चीज़ें कर रहे हो और फिर इसका हिसाब किताब रख रहे हो कि तुमने अपनी जिंदगी में कितनी चीज़ें की है तुम कहीं नहीं पहुचने वाले और वो चले गए कई जगाओं पर लोगों ने उन्हें रोकने की कोशिश की पर वो बस चले गए और वो एक शावलन मंदिर के पास चले गए पर वो मंदिर के अंदर नहीं गए वो पास की एक गुफा में जाकर बैट गए तो जब बोधी धर्म गुफा के अंदर जाकर बैट गए तो जनरल शेन पहुचे वो उनके शिश्य बनना चाते हैं क्योंकि उन्होंने सुना है कि बोधी धर्म कलरी के ग्याता है कलरी के महारत ही पर बोधी धर्म एक शब्द भी नहीं बोल रहे उनने नौ साल इंतजार किया तब बोधी धर्म गुफा से बाहर आये और मंदिर में गए जनरल शेन उनके पीछे विंती करते हुए गए कृपया मुझे अपना शिष्ष बना लीजिए बोधी धर्म बोले ये तभी होगा जब ये बर्फ लाल हो जाएगी तो जनरल शेन ने शौर और बलेदान की भावना में उन्होंने अपनी ही बाई भुजा काट दी और अपनी बहां को चारो और लहराया और उनका खून चारो तरफ की बर्फ पर गिरा और उसमें जम गया बोधी धर्म ने ये देखा और अब वो उसे और दूर नहीं रख सके उन्होंने उसे अपना शिष्ष बना लिया तो कलरी में निपुन जनरल शेन जो अपने आप में एक गुरू बने और वहां से आया जो प्रसिद है एक हाथ से नमस्ते आज भी इसे किया जाता है ये जनरल शेन से आया जिनका एक ही हाथ था वो अपना नमस्ते ऐसे करते थे कलरी को सभी मार्शल आर्ट्स की जननी माना जाता है कलरी को अगस्ति मुनी ने बना है एक कला के रूप में ताकि योगी और साधर जंगली जानवरों से अपनी रक्षा कर सकें और यहां से ही मार्शल आर्ट चीन पहुंचा जब बोधी धर्म वहां गए और पहला शावलन स्कूल शुरू किया आज भी ये स्कूल है और बढ़िया काम कर रहा है उन्होंने कई तरह के बदलाव किये हैं पर बुन्यादी स्वरू कलरी से ही है असल में ये एक लड़ाई की प्रक्रिया नहीं है जैसे दूसरे मार्शल आर्ट बन चुके हैं ये वास्तव में एक अनुशासन है एक तरह से योग अभ्यासों का एक उलास्मय रूप है जो शरीर का अलग-अलग तरह से उपयोग करते हुए आपकी भौतिक मनोवैज्ञानिक संरचना और उर्जा सिस्टम के बारे में आपकी समझ को गहरा बनाता है